हेलो एंड वेलकम बैक मेरा नाम रविन और यह है Toofan Sports. आज का जो मैच है सुपर सैटरडे डबल हेडर होने वाला है और मैच नंबर 50 खेला जाएगा इस ipl का दिल्ली कैपिटल्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच में। दिल्ली में मैच होने वाला है। पिछले मैच में दिल्ली ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिया है। टॉप की टीम जो थी जीटी, उनको हराया है दसवें नंबर पर होते हुए। तो ब्रिलियंट कमबैक जो वहां पर हमें देखने को मिला, उसका कहीं ना कहीं कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट दिखाई देगा पूरी टीम पे। कॉन्फिडेंस हाई आपको जरूर दिखाई देगा कल। और uh, दिल्ली अपने होम ग्राउंड पे खेल रही है तो थोड़ा सा उसका एडेड एडवांटेज आपको मिल सकता है। टॉकिंग अबाउट द परफॉर्मेंसेज, अगर आप देखें तो डेविड वार्नर ने पूरे कमान संभाली हुई अपनी टीम की। उनके साथ में सिर्फ अक्षर पटेल आपको दिखाई दे रहे थे अभी तक बैटिंग में आ, काम करते हुए, बट थोड़ा बहुत उनको सांत्वना इस चीज से मिलेगी कि रिपल ने पिछली मैच में थोड़े हिट्स लगा के आपको दिए थे और कहीं ना कहीं वो जो आप वेट कर रहे थे कि अमन खान कब आपकी पार्टी में शामिल होंगे, पिछले मैच में वो शामिल हुए हैं। उन्होंने हाफ सेंचुरी ठोकी है अपनी ipl की मेडन, इक्यावन रन बनाए हैं अमन ने चवालीस गेंदों के अंदर। तो बैटिंग यूनिट से थोड़ी सी उम्मीदें जगती ही वापस दिल्ली कैपिटल्स की। बॉलिंग तो इनफैक्ट काफी अच्छी रही है उनकी, ईशांत शर्मा ने इंप्रेस करा है, खलील अहमद ने इंप्रेस करा है, अक्षर पटेल ऑफकोर्स बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं बैट और बॉलर से, probably the best allrounder MVP right there in the league along with Ravindra Jadeja. तो ये बैटिंग और बॉलिंग का नोकिया के साथ में थोड़ा सा तालमेल अगर बन जाएगा उनकी टीम में तो हो सकता है कल आप दिल्ली कैपिटल की तरफ से एक अनोखा परफॉर्मेंस देख सकें। बट बात करेंगे उसके साथ में ही आरसीबी की। आरसीबी अपना पिछला जो मैच कहीं ना कहीं जीत के आई है लखनऊ सुपर जायंट्स के साथ, इतना कम टोटल जो उन्होंने अपना डिफेंड कर लिया था और उसके बाद तो आपको पता ही है क्या हुआ था। वो एग्रेशन हो सकता है कि आज इस मैच में आपको ट्रांसेंड करता दिखे एक पॉजिटिव इंटेंट की तरह आरसीबी के लिए। समस्या उनकी वही सेम है, मिडिल ऑर्डर काम नहीं कर रहा है। केजीएफ चलते हैं तो मैच उनका हो जाता है, बैटिंग यूनिट बहुत बढ़िया दिखाई देती है। लोमरोर ने अभी तक शायद एक या दो बार आकर के आ, कुछ अपनी इनिंग्स ऐसी दिखाई हैं जिसमें 30 के आसपास रन बनाए, 34 रन बनाए थे इनफैक्ट 18 गेंदों में if I am not wrong, जी हाँ, केकेआर के खिलाफ, तो वहां पर कंट्रीब्यूशन दिखाई दिया था। आरसीबी चाहेगी कि मिडिल ऑर्डर थोड़ा सा और ओनरशिप ले और कंट्रीब्यूट करे, क्योंकि मिडिल ऑर्डर ने बहुत निराश करा है इस साल के पूरे आरसीबी के कैंपेन को। बात करेंगे बॉलिंग की तो काफी बेहतरीन बॉलिंग है, ये टर्न अराउंड है आरसीबी के लिए, क्योंकि आरसीबी अपनी कमजोर बॉलिंग के लिए जानी जाती थी, अब वो कमजोर मिडिल ऑर्डर के लिए जानी जा रही है। बैटिंग अच्छी है फ्रॉम द टॉप, बॉलिंग अच्छी है। सिराज ने अच्छे इंप्रेसिव स्पेल्स निकाल के दिए हैं आपको, बहुत सारे विकेट्स वहां पे आपको मिलते हैं। सिराज का साथ हमेशा आप देते दिखाई देंगे वहां पर। हर्षल आते हैं पार्टी में, कल स्पिन जो अटैक अगर अपना वेरिएशन के साथ डालेंगे थोड़ा सा बॉल को स्पिन करा के तो हो सकता है विकेट निकालें। मैक्सवेल हैं आपकी टीम में जो ऑन एंड ऑफ आपको दो चार ओवर निकाल के, एक दो ओवर निकाल के देते हैं मिडिल ऑफ द इनिंग्स और विकेट भी निकालते हैं। इनके साथ में करण शर्मा ने पिछले मैच में विकेट निकाला था, काफी डोमिनेंट परफॉर्मेंस रहा था आरसीबी का लास्ट मैच में जब उन्होंने एलएसजी को हराया है, 108 पर ऑल आउट करा था अगली बैटिंग यूनिट को। तो आप समझ ही सकते हैं कि सारे बॉलर्स जो हैं वो पार्टी में आए थे और उन्होंने बढ़िया पार्टी करी थी। हसरंगा के पास वहां पर विकेट था और साथ में ही जॉश के पास भी एक विकेट आया था। सो ओवरऑल बॉलिंग तो काफ़ी स्ट्रांग लग रही है वहां पर आपको आरसीबी की, बैटिंग में थोड़ी सी समस्या दिखाई दे रही है, बट समहाउ अगर आप कल देखें तो ऐसा लग रहा है कि कल अपसेट देखने को मिल सकता है हमें दिल्ली के ग्राउंड में, बट आरसीबी का पलड़ा थोड़ा सा भारी दिखता हुआ यहाँ पे। Players to watch out for कल ऑफकोर्स एक बार फिर से होने वाले हैं विराट कोहली, क्योंकि उन्होंने थोड़ा सा एग्रेशन जो दिखाया है पिछले मैच खत्म होने के बाद में, वो फील्ड पे दिखेगा, वो उनके बैट से दिखेगा, काफ़ी इंप्रेसिव होगा। बात करेंगे अगर हम दिल्ली कैपिटल्स की तो डेविड वार्नर जो स्लो पारियां खेल रहे थे, अभी ऐसा लग रहा है कि फास्ट अपने पारी खेलने के वापस प्रोग्राम पर आ चुके हैं, लय में दिखाई दे रहे हैं, बढ़िया हिट्स लगा रहे हैं वहां पर। और पिछले मैच में बिल्कुल नहीं चले, बट उससे पिछले मैच में अगर आप देखें तो मार्श ने 63 बनाए थे उनके लिए, तो वो बहुत ही बढ़िया। सॉल्ट भी पार्टी में आए थे और पांडे भी कभी-कभी थोड़े बहुत रन बना दे रहे हैं उनके लिए। बट ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो दिल्ली पिछले तीन मैचेस में डेविड वार्नर पर डिपेंडेंट नहीं रही है, ये उनके लिए एक अच्छी खबर होने वाली है। कल डेविड वार्नर को वापस देखना चाहेंगे हम फॉर्म में। These two would be the players to watch out for. Enjoy करते हैं आज का match. Thank you so much. आपके हिसाब से कौन है टीम जीतने वाली, किसको सपोर्ट कर रहे हैं, कमेंट्स में जाके बता दो। यह है Toofan Sports, अगले वीडियो में मिलते हैं आपको। Bye bye.